Hello friends, today we are solving class 8th chapter 8 try this given on page number 119। तो सबसे पहले क्वेश्चन को रीड करते हैं। क्वेश्चन क्या कह रहा है? तो in a primary school the parents were asked about the number of hours they spend per day in helping their children to do homework. कि प्राइमरी स्कूल में पेरेंट्स से ये पूछा गया कि आप अपने चाइल्ड को होमवर्क करने के लिए कितने, कितना टाइम स्पेंड करते हैं उसकी होमवर्क में हेल्प करने में। तो there were 90 parents who helped half hours to one and half hours. तो 90 पेरेंट्स ऐसे थे जो कि हाफ आवर्स से वन एंड हाफ आवर्स तक बच्चे की हेल्प करते थे। The distribution of parents according to the time for which they said they help in the given is given in the adjoining figure. ये फिगर दी हुई है, इसमें डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पेरेंट्स दिया है कि कितने पेरेंट्स कितनी देर तक बच्चे की हेल्प करते हैं होमवर्क करने में। 20% जो है, 20% helped more than half an hours, और 20% पेरेंट्स ऐसे हैं जो कि हाफ, वन एंड हाफ आवर्स से ज़्यादा बच्चे की हेल्प करते हैं। 30% ऐसे हैं जो कि हाफ आवर्स से वन एंड हाफ आवर्स के में करते हैं, और 50% ऐसे हैं जो बिल्कुल भी हेल्प <coughs> नहीं करते। यही गिवन है फिगर में भी, जो फिगर बनी हुई है। क्वेश्चन क्या है इसमें, 3 क्वेश्चंस हैं। सबसे पहला है how many parents were surveyed, कि कितने पेरेंट्स का सर्वे हुआ था, टोटल पेरेंट्स पूछ रहे हैं। उसके बाद है how many said they did not help, कि कितने पेरेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने ये कहा है कि वो बिल्कुल भी हेल्प नहीं करते हैं। और how many said they help more than half and more than one and half hours, और कितने पेरेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने ये कहा है कि वो डेढ़ घंटे मतलब कि वन एंड हाफ आवर्स से ज़्यादा बच्चे की हेल्प करते हैं। तो one by one we will solve, एक एक करके इनको सॉल्व करेंगे ऑल थ्री को, और उसके बाद इसका आंसर देखते हैं क्या आता है। तो फर्स्ट इन्फॉर्मेशन जो हमें दी हुई है उसको हम सबसे पहले लिखेंगे। सबसे पहले जो हमें इन्फॉर्मेशन दी है वो ये है कि कितने पेरेंट्स जो हैं वो हेल्प करते हैं हाफ एंड आवर्स से ज़्यादा। तो parents helped, help half hours to one and half hour, कि कितने पेरेंट्स ऐसे हैं जो हाफ आवर्स से वन एंड हाफ आवर्स तक करते हैं। तो ये गिवन है कि 90 पेरेंट्स ऐसे हैं।
अब हमें यहाँ पे लिखना पड़ेगा लेट, मान लेते हैं कि अगर टोटल पेरेंट्स एक्स हों, टोटल पेरेंट्स एक्स हों, तो ये जो वन एंड हाफ और वन एंड हाफ आवर्स के पेरेंट्स हैं वो फिगर के अकॉर्डिंग ओनली थर्टी पेरेंट्स हैं। तो thirty parent, thirty percent of total parents मतलब कि x, that is equal to ninety. तो जो थर्टी पेरेंट, थर्टी परसेंट जो है एक्स का टोटल पेरेंट्स का वो नाइन्टी के इक्वल है। परसेंट को फ्रैक्शन में लिखेंगे अपॉन हंड्रेड इंटू एक्स कर देंगे इज इक्वल टू नाइन्टी। ये ज़ीरो से ये ज़ीरो कट कर देंगे, टेन उधर मल्टीप्लाई में चला जाएगा और डिवाइड में थ्री आ जाएगा। थ्री से नाइन्टी कट करेंगे थर्टी आएगा और एक्स की वैल्यू आ रही है three hundred. The value of x is three hundred. इसका मीनिंग क्या है कि जो टोटल पेरेंट्स हैं, जो हमारे टोटल पेरेंट्स हैं वो थ्री हंड्रेड पेरेंट्स हैं। अब इसे पूछा है ना कि कितने पेरेंट्स का सर्वे हुआ है, तो थ्री हंड्रेड पेरेंट्स का सर्वे हुआ है। इसका जो सेकंड पार्ट है उसमें पूछा है कि कितने पेरेंट्स ऐसे हैं जो वन एंड हाफ आवर से ज़्यादा हेल्प करते हैं। तो parents help more than one and half hours, तो जो उससे ज़्यादा करते हैं वो टोटल ट्वेंटी परसेंट है। और किसके ट्वेंटी परसेंट होंगे ये? थ्री हंड्रेड के। तो twenty upon three twenty upon hundred into three hundred, zeros cut हो जाएंगे। सिक्सटी पेरेंट्स ऐसे हैं जो कि वन एंड हाफ आवर से ज़्यादा हेल्प करते हैं। इसके बाद इसका थर्ड पार्ट करेंगे, that is given as the third part. Third part है कि कितने पेरेंट्स ऐसे हैं जो कि बिल्कुल हेल्प नहीं करते हैं, which do not, do not help. तो ऐसे पेरेंट्स है फिफ्टी परसेंट, तो वो fifty percent of three hundred find किया जाएगा।
इसको कट कर लेंगे। तो टोटल 150 पेरेंट्स ऐसे हैं जो बिल्कुल भी हेल्प नहीं करते हैं। तो although you got the answers correctly, और किसी भी इम्प्रूवमेंट के लिए कमेंट ज़रूर करें, किसी भी क्वेरी के लिए कमेंट ज़रूर करें। इसके साथ साथ वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, have a nice day.